rational number और irrational number क्या है, एग्जाम में rational number और irrational number के ऊपर किस टाइप का क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसी के बारे में आपके साथ बात करेंगे। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहिए। तो हाय फ्रेंड्स, मैं हूं दिल और आप देख रहे हैं smart study for career YouTube channel, जिसमें हर तरह की Competitive exam के लिए शॉर्टकट टिप्स और ट्रिक्स लेके मैं आता रहता हूं। और यहाँ पर एट फर्स्ट rational number, जो नंबर यहाँ पर देखिए rational number, जो नंबर रेशियो के आकार में लिख सकते हैं वही rational number, रेशियो के आकार में जो नंबर लिख सकते हैं। जैसे कि किसी नंबर मान लीजिए m:n ratio के आकार में लिख सकते हैं तो वो नंबर rational number. और दोस्तों m:n और भी एक तरीके से लिखते हैं, जैसे कि m upon n लिख सकते हैं, यानी कि जिस नंबर को m upon n आकार में भी लिख सकते हैं वो rational number है। तो यहाँ पर एक चीज ध्यान देना कि n कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। अगर n zero होगा तो m upon zero यानी कि इंफिनिटी, तब ये rational number नहीं है। अब दोस्तों irrational number क्या है? irrational number वो है जिस नंबर को आप m upon n आकार में लिख नहीं सकते या फिर m:n आकार में नहीं लिख सकते, वो irrational number है। तो आपको यहाँ पर एक चीज जानना जरूरी है कि जो नंबर m upon n आकार में लिख सकते हैं वो rational number, और m upon n आकार में नहीं लिख सकते हैं वो irrational number. और यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल लिया गया है, तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर एट फर्स्ट 0 से स्टार्ट करेंगे एंड 0 1 2 3 4 5 6 इसी तरह से n तक जितना भी नंबर है वो rational number है। जैसे कि यहाँ पर एट फर्स्ट 0 लेंगे तो 0 अपॉन 0 को हमने लिख सकते हैं 0 अपॉन 1, यानी कि m upon n जो कि एक फ्रैक्शन है, तो m upon n fraction में लिख सकते हैं, यानी कि 0 एक rational number है। इसी तरह से 1 को 1 अपॉन 1 जो कि m upon n ratio में लिख सकते हैं, यानी कि 1 जो कि rational number है। इसी तरह से कोई भी नंबर जैसे कि 215 ले लीजिए, 215 यानी कि 215 अपॉन 1 लिख सकते हैं, यानी कि m upon n जो कि एक फ्रैक्शन है, तो ये rational number है। अब दोस्तों 0 से नेगेटिव देख लेते हैं, 0 -1 -2 -3, तो -1 को हम ले लिख सकते हैं -1 अपॉन 1, यानी कि m upon n में लिख सकते हैं, यानी कि ये rational number है। इसी तरह से माइनस कोई भी नंबर जैसे कि 216 यानी कि -216 अपॉन 1, ये भी एक rational number है। तो इसी तरह से 0 से स्टार्ट करके पॉजिटिव या नेगेटिव किसी भी नेचुरल नंबर जो कि n तक है वो आप rational numbers लिख सकते हैं। अब देखिए नेक्स्ट टॉपिक जो कि square root 4, square root 9, square root 16, क्या हम इन तीनों को rational numbers लिख सकते हैं? तो यहाँ पर देखिए स्क्वायर रूट 4, तो यहाँ पर स्क्वायर रूट 4 यानी कि 2, यानी कि 2 इक्वल टू हमने 2 अपॉन 1 जो कि m upon n fraction के आकार में लिख सकते हैं, यानी कि स्क्वायर रूट 4 जो एक rational numbers है। इसी तरह से square root 9, square root 9 equal to 3 and 3 upon 1 लिख सकते हैं। इसी तरह से 16 एंड यहाँ पर 4 अपॉन 1 लिख सकते हैं। इसी तरह से और भी जैसे कि क्यूब रूट 27 यानी कि 3, तो 3 को हमने क्यूब रूट 27 को rational numbers लिख सकते हैं। अब इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक जो कि फ्रैक्शन के आकार में। तो किसी भी फ्रैक्शन को देखिए m upon n, तो 2 अपॉन 3 यानी कि 2 m upon n, 7 upon 4, तो ये किसी भी फ्रैक्शन को आप rational numbers लिख सकते हैं। इसके बाद rational numbers का और एक एग्जांपल जैसे कि 1.4444 इसी तरह से इन्फिनिटी तक, तो इस नंबर को क्या लिख सकते हैं, 1.4 बार लिख सकते हैं, 4 का बार लिख सकते हैं। तो इसको अगर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे तो चलिए देखते हैं, 1 प्लस यहाँ पर 4, 4 के ऊपर बार है तो नीचे 9 ले लीजिए, एंड 1 एंड 4 अपॉन 9 होगा जो कि एक फ्रैक्शन है। तो फ्रैक्शन को और आप इसको 9 into 1 9 plus 4 13 upon 9 भी लिख सकते हैं, यानी कि m upon n आकार में एक फ्रैक्शन है जो कि एक rational numbers है। इसी तरह से और भी बार बार नंबर जो कि 2.76, तो यहाँ पर हमने लिख सकते हैं 2.76767676 76, इसी तरह से इन्फिनिट तक लिख सकते हैं, यानी कि 76 का जो पैटर्न है तो 76 के ऊपर बार दिया हुआ है, तो 2.76 76 76 76 इसी तरह इन्फिनिटी तक है। तो यहाँ पर हमने डायरेक्ट इसको लिख सकते हैं फ्रैक्शन में 2 प्लस 76 अपॉन दोनों अंक के ऊपर बार है तो 2 9 ले लीजिए, तो यहाँ पर 2 एंड 76 अपॉन 99 जो कि फ्रैक्शन में है और एक rational numbers भी है। अब चलिए 2.344 के ऊपर बार भी देख लेते हैं, और यहाँ पर 2.34 यानी कि ये लिख सकते हैं 2.34444 इसी तरह से इन्फिनिटी तक है। तो इसको हमने लिख सकते हैं फ्रैक्शन में 2 प्लस 34 अपॉन यहाँ पर 1 अंक के ऊपर 9 बार है तो यहाँ पर 1 9 एंड यहाँ पर बार नंबर के आगे 1 अंक तो यहाँ पर 1 0 ले लीजिए और यहाँ पर कैंसिल करेंगे तो 17 एंड 5 जो कि 2 and 17/45, जो ये भी एक फ्रैक्शन में आ रहा है, तो इसको भी आप रेशनल नंबर लिख सकते हैं। अब इस टाइप नंबर पे एक चीज ध्यान देना है कि पॉइंट के बाद, डेसिमल के बाद अगर किसी भी पैटर्न है नंबर का, जैसे कि 4 4 4 4 76 76 76 4 4 4 4, इसी तरह से अगर पैटर्न होगा तो वो नंबर rational number है। अगर पैटर्न नहीं है किसी नंबर का तो वो irrational number है। तो चलिए देखते हैं irrational number क्या है। अब यहाँ पर देखिए फर्स्ट जो एग्जांपल है स्क्वायर रूट 2 का, तो square root 2 equal to original जो वैल्यू है 1.4142135623, इसी तरह से इन्फिनिटी तक, और ये कभी खत्म नहीं होगा। और यहाँ पर एक चीज देखिए, यहाँ पर पॉइंट के बाद किसी भी पैटर्न आप देख नहीं पाएंगे कि 4 1 4 2 1 3 5 6 2 3, अगर किसी भी पैटर्न में होगा वो rational number होगा। अगर किसी भी पैटर्न में नहीं है पॉइंट के बाद, जो कि चलते ही जाएगा, तो इस टाइप जो नंबर है वो irrational number है, जैसे कि 0.2। अब 0.3 का भी देख लेते हैं। चलिए 0.3 है, 0.3 का जो मान है 1.732050807, इसी तरह से चलते जाएगा। तो यहाँ पर भी देखिए डेसिमल के बाद कोई भी पैटर्न नहीं है, किसी तरह का भी पैटर्न नहीं है। अब पैटर्न मीन्स देख लीजिए और एक बार, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर एक नंबर है 1.346346346, यहाँ पर देखिए 346 346 346 का पैटर्न है, तो यहाँ पर एक rational number है। इसी तरह का और भी नंबर, जैसे कि देखिए 2.313242424242। अब यहाँ पर देखिए 3132 के बाद 424242 पैटर्न है, इसी तरह से इन्फिनिटी तक है, तब भी इस नंबर को आप rational number लिख सकते हैं। लेकिन जिस नंबर का पॉइंट के बाद या डेसिमल के बाद जो कुछ भी पैटर्न नहीं मिल रहा है वो नंबर आपका irrational number. इसी तरह से स्क्वायर रूट 5 जो कि 2.23606797 इसी तरह से चलते जाएगा। स्क्वायर रूट 8 जो कि 2√2 भी लिख सकते हैं, तो ये भी यहाँ पर 2.82842712 इसी तरह से। अब देखिए पाई, अब पाई का मान 22/7 भी हम लोग लेते हैं कि क्वेश्चन सॉल्व करने का टाइम 22/7 लेते हैं, लेकिन पाई का जो ओरिजिनल मान है 22/7 नहीं है, ये अप्रोक्सीमेट वैल्यू है। इसीलिए पाई का जो ओरिजिनल मान है वो आप 14159265 इसी तरह से चलते जाएगा और यहाँ पर कुछ भी पैटर्न नहीं है, तो पाई एक irrational number है। अब और एक मैथमेटिकल टर्म जो कि ई का मान है 2.718281846, इसी तरह से चलते जाएगा। यहाँ पर भी कुछ भी पैटर्न नहीं है। यहाँ पर नेक्स्ट 5 जो कि यहाँ पर 1.61803396 इसी तरह से चलते जाएगा। अब एग्जाम में किस टाइप का क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो जनरली एग्जाम में rational number और irrational number के ऊपर शॉर्ट टाइप क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे कि ए वाला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, जो कि पाई वाला क्वेश्चन, पाई एक irrational number है या फिर rational number, तो आप कंफ्यूज मत होइए, पाई एक irrational number है। और ये क्वेश्चन RRB 2005 में पूछे जा चुके हैं। और भी टाइप का क्वेश्चन जैसे कि √2 irrational number है या फिर rational number है। और भी जैसे कि इस टाइप क्वेश्चन भी पूछते हैं कि 2.34 एक rational number या फिर irrational number है। बस इसी टाइप शॉर्ट दो एक क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आगे इस टाइप क्वेश्चन का आप बहुत ही अच्छे से आंसर कर पाएंगे। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। अगर अच्छा लगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए आगे भी इसी तरह का और भी वीडियोस देखने के लिए।